जब उस मुल्क ने जिसने हम पर राज किया है सालों साल तक उसकी अर्थववस्ता को पच्छाड के हम अगर पाचवी अस्थान पराप्त करते हैं तो जाहिर है देश की जनता को बहुत-बहुत गर्व होगा और गर्वानमीत महसूस करेगी खासकर जब अमरित काल का समय चल आज जब देखते हैं कि देश की अर्थववस्ता को तो देश की अर्थववस्ता और भारत ऐसा लगता सिनोनिम है चाहे दुनिया में किसी कोने में भी चले जाईए किसी कोने में भी दुनिया के चले जाईए तो वहां आज दो ही बाते हो रहे हैं भारत ने चंद्रयान की जो सफलता है भारत का, उसके बारे में पूरे दुनिया में चर्चा है, जो सेफ लेंडिंग और बहुत बड़ी सफलता है, उसके बारे में दुनिया में बहुत चर्चा है, और दूसरी भारत की अर्थ ववस्ता के बारे में बहुत चर्चा है, हमने देखा है कि पिछले कटनाईयों का भी सामना करना पड़ा ऐसे हालाता है जैसे कोविड हो महामारी जैसे हालाता है जब लॉकड़न हुआ एकॉनोमिक एक्टिविटी बिल्कुल तूरे दुनिया में बंद हो गए हिंदुस्तान में भी बिल्कुल खतम हो गई थी और फिर उक्रेयन क्राइसिस हु बिल्कुल बंद हो गया डिस्रप्ट हो गया था सप्लाइचेन बिल्कुल और वो उसके वजह से हर चीज में तकलिफ आई यह दोनों कटनाईयों के बावजूद भी आज जो भी फैसले लिए अधरनी पर्थान मेंतरी जी ने पिछले नौ साड़े नौ साल में आज देश क अर्थवरस्ता बहुत मजबूत है मजबूत नहीं बहुत तेजी से जो है अर्थवरस्ता जो है दोड रही है और दुनिया में जो सबसे अच्छी उभरती वी economy, brightest spot जो है वो भारत है आप उसके आक्ड़े, पचास वाक्ड़े ऐसे हैं जिससे लोग कह सकते हैं कि देश की अर्थवरस्ता हिंदुस्तान के अर्थवरस्ता जो सबसे अच्छी है